हबर जनपर शरौरती से हैं जहां पर 12 वफात त्योहार को लेकर सोमवार को एकवना थाने में पुलीस 16 अधिकारी महंदर पाल शर्मा की अधिशता में पीज कमेटी की बैठक आयुजित की गई बैठक में लोगों से त्योहार को शान्ती पूरवक मनाने की अपील की गई शाथ ही शान्ती बिगाडने वाले माहोल खराब करने वाले आराजक तत्तों पर कड़ी कारवाई करने की चेतावनी दी गई आपको बता दे कि शीयो यंपी शर्मा ने कहा कि शान्ती बिवर्था के द्रिश्टी गथ पुलीस पर सासन चौकस है त्योहार में किसी परकार की कोई शमस्या ना हो और च्छेत्र में शान्ती बिवर्था बनी रहे यदि किसी के द्वारा किसी भी तरह से कानून का उलंगन किया गया तो उसके बिरुद शक्त कारवाई की जाएगी पुलीस लगातार आराजक तत्तों पर नजर रख रही है उनोंने कहा कि त्योहार वर्ष में एक बार आते हैं इससे शान्ती से मनाने के बजाएगे कुछ लोग आराजटा फेलाने का काम करते हैं पुलीस उन्से सक्ति से निप्टे की उनोंने लोगों से कहा कि यदि किसी को कोई समस्या होती है तो वे पुलीस को सूचना दे सियों ने परभारी निर्चक को निर्देश दिया कि सुरच्छा के सभी इंतिजाम मुकमल किये जाएं वो अब पुलीस छेत में लगातार गर्ष्ट कर शांती व्योस्ता बनाये रखें कहीं भी कोई समस्या हो या किसी की शिकायत हो तो उसे गंभीता से लेते हुए समाधान किया जाएं उन्होंने लोगों से उनकी समस्या जानी और उनके उनसे समाधान के लिए मतहतों को निर्देशित किया उन्होंने कहा कि सभी लोग कुरोना प्रोटोकाल का पालन करना होगा सभी लोग आस पास आपश में मिल जुलकर त्योहार मनाएं ऐसा कोई काम ना करें कि दूसरे को उससे कोई समस्या हो लोगों की सुरच्छा वा समस्या के लिए पुलिस मुस्ताइद है लोगों लोग पुलिस को सांती विवर्था बनाये रखने में मदद करें जिससे त्योहार को शांती पुर्वक शंपन कराये जा शके